जैसे जैसे मतदान का दिन में नजदीक आ रहा है लोगसभा चुनाफ की हाट सीट बनी मंडी में बीजेपी प्रत्याशी बॉलिवुड क्वेन कंगना रनाउत और विक्रमदित्य सिंग में जुबानी जंग जारी है मुद्दों से भटकता हुआ मामला परसनल अटैक पर आकर रुक गया है कंगना एक तरफ से वार पर वार किये जा रही है तो कंग्रेस भी कोई कसर नहीं छोड रही शुरुआत में कंगना के बीफ वाले बयान को मुद्दा बनाया गया और फिर पपू चंपू पहनावा मंदिर की सफाई महाचोर थपड तक महच गया अब मामला कंग्रेस की तरफ से कंगना के बीफ वाले बयान को मुद्दा बनाया जा रहा है यहां तक की कांग्रेस प्रत्याशी विक्रमादिते सिंग ने विवादस्पद बयान दे दिया कि जिन मंदिरों में कंगना जा रही हैं उनकी सफाई करवानी होगी विक्रमादिते ने हालांकि बात को मोडते हुए साथ ही ये भी कह डाला कि ये बात हम नहीं कह रहे देव समाज व देवनीती के लोग कह रहे हैं ये देवनीती के विपरीत है ये हमारी संस्कृती वसभता नहीं है इस तरह अमामले में हिमाचर की देव संस्कृती और देव समाज की दुहाई दी जा रही है दिर्चस्प बात ये है कि आरंभ में विक्रम दिते सिंग ने कहा था कि कंगना उनकी बड़ी बहन है और वे कंगना का सम्मान करते हैं साथ ही कहा था कि कौन क्या खाता है इससे कोई मतलब नहीं वहीं कंगना ने मंदिरों को धोने वाले बयान पर पलटवार करते हुए कहा कि भगवान उनका दिमाग ठिकाने लगाएगा कंगना ने कहा कि विक्रम दित्यस सिंग अभद्र टिपनी कर रहा है चार जून को पता चल जाएगा कि मंदिरों से किसको आशिरवाद मिला है और किसे फटकार पड़ी है ऐसे में मतदान का समय नजदीक आते आते चुनावी लड़ाई परसनल अटैक तक आ गई है इस बार लोकसभा चुनाव में छोटे पहाडी राजे हिमाचर की मंडी सीट गजब चर्चा में है यहां वालिवूड कुईन कंगना रनौत को मैदान में उतार कर भाजपा ने देश भर में इस सीट को चर्चा मिला दिया भाजपा के शीर्ष नेत्रेतों ने कंगना पर भरोसा जताया कॉंग्रेस ने भी जवाब में हिमाचर कॉंग्रेस के प्रया कहे जाने वाले छे बार के सीएम विर्भदर सिंग के युवा कैबिनेट मंतरी विक्रमदित्य सिंग को चुनावी रण में खड़ा कर दिया अब मुकाबला दल्चस्प हो गया है ये बात सभी जानते हैं कि कंगना अपने बेवाक बयानों के लिए चर्चित है उन्होंने खुलेया मुंबई में उधव सरकार से टक कर ली मुंबई में उनका घर तोड़ा गया फिर हिमाचो सरकार ने उन्हें सुरक्षा दी जो बाद में केंदर से वाईश रेनी की हो गई कंगना ने पूरम में जो बेवाक बयान दिये हैं वे चुनावत में गड़े मुर्दे उखारने वाले हो गए हैं खोज खोज कर कंगना के पुराने बयान निकाले जा रहे हैं एक ट्वीट पर उनकी बीफ संबंधी पोस्ट थी उसे उच्छाला गया हालांकि कंगना ने बार बार सफाई दी कि वो बीफ नहीं खाती है लेकिन ये मुद्दा ही बन गया अब देव समाज को भी इसमें प्रतिक्रिया देने के लिए विवश किया जा रहा है ये सही है कि हिमाचल की देव संस्क्रीती में बीफ के लिए कोई जगा नहीं है लेकिन भाजबा समर्थकों का कहना है बीफ वो गौमास में फरक है यहाँ भैसे के मास को भी बीफ की शुरेणी में गिना जाता है जहां तक गौमास की बात है तो कंगना ने कभी भी इसका सेवन नहीं किया है ये बात भाजपा समर्थक जनता के बीच जाकर कह रहे हैं इस से स्पष्ठ है कि भाजपा को सफाई देने पर मजबूर होना पड़ा है कुल मिलाकर कुछ इसी तरह से चल रहा है मंडी में चुनाव परचार का दौर